हेलो दोस्तों, this is Prem Sodhani coming up with next round of बस फाइव मिनट सीरीज। और इस सीरीज में हम आपको कोई भी टॉपिक पाँच मिनट के अंदर एक्सप्लेन करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Landslip Landslides की, क्योंकि Himachal Pradesh के किन्नौर में अभी Landslip एंड Landslide आया था। इसके साथ ही हम यहाँ पे बात करेंगे other type of mass movement की। फॉर एग्जाम्पल soil creeping क्या होती है, solifluction क्या होता है एंड Landslide Landfall के साथ साथ Slumping क्या होती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन सब की। सबसे पहले बात करते हैं Landslip की। तो Landslip क्या होता है? When small amount of debris या फिर soil comes down along a slope, तो उसको बोलते हैं हम Landslip। यानी एक छोटा अमाउंट था सोयल का, but it was large enough कि वो रोड ब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह के मूवमेंट को हम बोलते हैं Landslip, यानी Landslip हो जाना। अब अगर ये Landslip जो है बड़े एक्सटेंट पे हो, यानी बहुत बड़ा large area of you know debris और soil is coming down, तो उसको हम बोलते हैं Landslide। और इसके पीछे बहुत सारे रीजन होते हैं और इसमें सबसे बड़ा जो रीजन होता है वो होता है rainfall. तो rainfall में वाटर एज एन लुब्रिकेशन की तरह काम करता है और जो वीक पॉइंट्स होते हैं रॉक्स के या डेब्रिस के, जैसे फॉर एग्जांपल हम कहें फॉल्ट्स होते हैं बीच में या फिशर्स होते हैं, उनमें ये पानी सीप डाउन होके उन रॉक्स को फर्दर कमजोर करता है and this becomes a very great reason for the landslides, ठीक है। तो वाटर जो है लुब्रिकेशन की तरह काम करता है और Himachal Pradesh में अभी यही हो रहा है because of the monsoon and the rainfall, landslides जो हैं they are becoming very frequent, है ना। तो ये था Landslip एंड Landslide। फर्दर हमने इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है न्यू सिंप्लीफाइड में, आप देख सकते हैं Himachal Pradesh के किन्नौर में जो Landslide आया उसके पीछे क्या रीजंस थे वो सारे हमने वीडियो में डिस्क्राइब कर रखे हैं, आप उसको डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट मास मूवमेंट की, तो वो होता है soil creeping। तो creeping में क्या होता है, बहुत ही स्लो मूवमेंट होता है सोयल का, यानी आप उसको नेकेड आई से नहीं देख सकते, वो धीरे धीरे होता है और आफ्टर सम ईयर्स, मतलब ईयर्स के बाद ही आप उसको नोटिस कर पाएंगे कि हाँ भाई ऐसा मूवमेंट हुआ है। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे ये आप देख रहे हैं जो पोल्स हैं वो इंक्लाइंड दिख रहे हैं आपको, लेकिन ये एक्चुअल में इनकी जो पोजीशन थी दैट वाज नॉट इंक्लाइंड, है ना। तो they are seeming inclined because of the soil movement और ये बहुत ही स्लो सोयल मूवमेंट होता है। तो यहाँ पे अगर बात करें हम तो स्लो मूवमेंट हुआ सोयल का, प्लस यहाँ पे जो वाटर है उसका कोई रोल नहीं होता, that is a natural movement of the soil, ठीक है। इसके साथ ही अगर मैं कहूँ कि क्या ये बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो इसमें इतना ज़्यादा रिस्क नहीं होता क्योंकि ये बहुत ही स्लो मूवमेंट है, धीरे धीरे चलता रहता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट की, जिसे हम बोलते हैं Mud Flow या सोयल फ्लो या फिर solifluction। अब जब भी ये डेब्रिस होगा, इसमें अगर वाटर कंटेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि बहुत हैवी अमाउंट ऑफ वहाँ पे फॉर एग्जाम्पल rainfall हुआ है, तो ये जो सोयल या डेब्रिस है वो एक मतलब वाटर की तरह ही फ्लो होने लगती है।
because of the saturation. ये सैचुरेट हो जाएगी और बहुत तेजी से फ्लो होने लगेगी। तो इस केस में आपको अगर मैं बोलूं तो इसकी स्पीड ज़्यादा होती है, नंबर एक। नंबर दो, रिस्क भी हाई होती है। एंड नंबर थ्री, वाटर जो है वो becomes very very important agent here for soil fluxion, solifluction और सॉइल फ्लो या फिर Mud Flow के लिए। तो Himachal Pradesh में, उत्तराखंड में ये वाला सॉइल फ्लो भी काफ़ी ज़्यादा होता है। और एक यहाँ पे मैं आपको छोटा सा कॉन्सेप्ट बता दूं, अगर वोल्केनिक रीजन्स हैं तो उसमें लावा के साथ अगर जो सॉइल आता है या डेब्रिस आता है तो उस टर्म को हम लहर बोलते हैं, L A H A R, lahar. So this is the concept. Now we come to the third aspect, that is landfall और लैंडस्लाइड। तो हमने देखा कि Landslip में स्मॉल अमाउंट ऑफ डेब्रिस नीचे आ रहा था, बट लैंडस्लाइड में ना सिर्फ बड़ा अमाउंट मतलब, बड़े एक्सटेंट पे आएगा, but also the speed would be very high, will be very high, मतलब बहुत इंस्टेंट होगा और बहुत सडन होगा। तो that is landslide. Okay, so landslide में आपको ध्यान रखना है जो वाटर है that works as a lubrication agent, ठीक है। तो यहाँ पे वाटर लुब्रिकेशन एजेंट की तरह काम करेगा एंड द रिस्क जो है वो यहाँ पे सबसे हाई होगी, वेरी वेरी हाई, राइट। तो बहुत ही रिस्की होता है लैंडस्लाइड के दौरान। हमने देखा अभी किन्नौर में भी बड़ा हादसा हुआ। इसके बाद हम बात करते हैं Slumping की। तो Slumping भी एक लैंडस्लाइड का ही पैटर्न हो जाता है। तो Slumping में क्या होता है, for example the upper layers of a particular surface are permeable, मतलब उनमें से पानी पेनिट्रेट कर सकता है, लेकिन नीचे है क्ले, तो क्ले जो होती है वो इम्परमिएबल होती है, यानी पानी उसके नीचे सीप डाउन नहीं हो सकता। तो जब ये पानी सीप डाउन होके क्ले तक पहुंचा तो क्ले जो है वो कोलैप्स कर जाती है। तो जब क्ले कोलैप्स कर जाएगी, वो नीचे से ऐसे हट जाएगी, तो ये ऑल ऑफ सडन ये जो ऊपर वाली रॉक्स थी वो नीचे आ जाती हैं, एंड दैट इज Slumping, ठीक है। तो ये देखिए क्ले जो है वो आगे निकल जाती है because of the collapsing, and then this particular rock comes down all of sudden, तो इसको हम बोलते हैं Slumping. तो अब अगर हम Comparison करें तो देखा हमने creeping, तो creeping में वाटर का रोल बहुत कम था जबकि solifluction में मैक्सिमम था, और हमने देखा स्लाइड या Landfall में ये एज अ लुब्रिकेशन एजेंट की तरह काम करता है। ओके, मूवमेंट हमने देखा सबसे स्लो था इन केस ऑफ creeping, यहाँ पे मीडियम मूवमेंट है मतलब काफी अच्छा है, but in case of landslide और Landfall बहुत रैपिड मूवमेंट होता है। रिस्क की अगर बात करें तो creeping में रिस्क ज्यादा नहीं होती, जबकि solifluction में काफी ज्यादा रिस्क होती है, और जब बात करें मैक्सिमम रिस्क होती है लैंडस्लाइड में या Landfall में। तो इस तरह से हमने ये सब कवर किए। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। हम इन सभी प्लेटफॉर्म पे आप सबके लिए मौजूद हैं, आप हमें यहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं, और वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।